बागेश्वर महाराज की यह हंसी तेजस्वी यादव को चिढ़ा रही होगी। तेजस्वी ने वाकई में अपनी पूरी ताकत लगा दी कि हम बागेश्वर महाराज धीरेन्द्र शास्त्री को रोक देंगे, लेकिन नीतीश कुमार ने बता दिया कि अभी हम हैं और जब तक हम हैं तब तक किंग हम हैं और हम चाहेंगे वही होगा। और Baba Bageshwar महाराज धीरेन्द्र शास्त्री अब राजधानी पटना में आ चुके हैं। सब कुछ समझिए कि कैसे तेजस्वी यादव ने अपनी सारी ताकत लगा दी, अपना सारा शक्ति झोंक दिया कि धीरेन्द्र शास्त्री को रोक दिया जाए, लेकिन बागेश्वर महाराज पटना में आकर मुस्कुराते हैं, अपने उसी अंदाज में अपने भक्तों को पागल कहकर कहते हैं कि हमारे पास, हमारे दरबार में आओ। और ये सब कुछ होता क्यों है? तो कहा जा रहा है कि नीतीश कुमार यह सब कुछ कराते हैं। और एक प्रकार से नीतीश कुमार ने तेजस्वी को भी बता दिया कि जब तक हम हैं तब तक असली किंग हम ही हैं। आगे सब कुछ अच्छे से आपको समझाएंगे। बाकी हमारा नाम मोहित कुमार सिंह है और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। सबसे पहले जानिए कि तेजस्वी यादव को छोड़कर उनकी पार्टी का विधायक, उनकी पार्टी के मंत्री, प्रदेश अध्यक्ष, तमाम लोग धीरेन्द्र शास्त्री के विरोध में एक पैर पर मानो खड़े हो गए थे। वे लोग तैयार थे कि हम घेर लेंगे, कोई चुनौती दे रहा था कि हम भगा देंगे, कोई चुनौती दे रहा था कि हम मुंह तोड़ जवाब देंगे, लेकिन नीतीश कुमार एकदम चुपचाप थे। नीतीश कुमार की पार्टी का नेता एकदम इस पर बेकार की बयानबाजी नहीं कर रहा था, वो एकदम सधे शब्दों में बोल रहा था। और अब इस बात को समझिए कि नीतीश कुमार के पास गृह मंत्रालय है। नीतीश कुमार मुख्यमंत्री तो हैं, लेकिन बिहार के गृह मंत्री भी हैं। सामान्य प्रशासन विभाग नीतीश कुमार के पास है और तेजस्वी यादव की पार्टी, और कहिए कि तेजस्वी यादव अपनी सारी ताकत लगा देते हैं कि धीरेन्द्र शास्त्री को रोका जाए, लेकिन नीतीश कुमार की प्रशासन, नीतीश कुमार का गृह मंत्रालय इस बात की इजाजत देता है कि धीरेन्द्र शास्त्री पटना में आएंगे, उनका कार्यक्रम होगा और उनका कार्यक्रम हो रहा है। और नीतीश कुमार की प्रशासन बाबा को सिक्योरिटी प्रोवाइड करती है। अब मामला बड़ा क्लियर सा है। कानपुर में धीरेन्द्र शास्त्री का एक कार्यक्रम था। खबर के मुताबिक कार्यक्रम को अब कैंसिल कर दिया गया, रद्द कर दिया गया। क्यों? क्योंकि वहां की प्रशासन ने अनुमति नहीं दी। प्रशासन ने कहा कि कुछ दिनों के बाद हम आपके कार्यक्रम को कराएंगे, लेकिन फिलहाल वहां पर स्थिति ठीक नहीं है, इसलिए हम कार्यक्रम को रद्द करते हैं। मतलब कि प्रशासन चाहे तो कार्यक्रम को रोक सकती है, और अगर यूपी में भाजपा सरकार की प्रशासन रोक सकती है तो अगर तेजस्वी यादव के एक एक मंत्री विधायक अगर विरोध में थे और वाकई में ये रोक सकते थे तो ये रोक लेते, लेकिन नीतीश कुमार बीच में थे।
जो बता रहे थे कि अभी हमारे इशारे पर सब कुछ चलता है और हमारे इशारे पर ही चलेगा। अब कहिए कि बागेश्वर महाराज के सहारे नीतीश कुमार ने एहसास भी करा दिया तेजस्वी को कि बेवजह का जो बयान आपके नेता देते हैं, आपके विधायक देते हैं, आपकी पार्टी बेवजह के मामलों में जो कूद जाती है, उससे आप बचिए, वरना आपका छीछा लेदर होना तय है। क्योंकि जब तक मुख्यमंत्री नीतीश कुमार हैं, इससे यह संदेश जाता है कि तब तक कोई बाबा हिंदुत्व का प्रचार करने आएगा तो चाहे तेजस्वी लाख ताकत लगा दे, लेकिन वो बाबा रुकने वाला नहीं है। वो बाबा आकर कथा कहेगा, वहां पर सब कुछ होगा। फिलहाल नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव को लेकर बड़ी चर्चा है। आप समझिए कि तेजस्वी अपने मुंह से कुछ नहीं बोलते, लेकिन तेजस्वी की पार्टी का मंत्री आकर कहते हैं कि हम चुनौती स्वीकार करते हैं, हम धीरेन्द्र शास्त्री को रोक देंगे, तो वो बिना तेजस्वी के सहमति के तो बोलता नहीं है। तेजस्वी यादव के करीबी जब आकर बोलते हैं तो वो बिना इनकी सहमति के नहीं बोलते। जब राजद के प्रदेश अध्यक्ष कहते हैं जेल में डालने वाली बात, तब वो तो बिना तेजस्वी के सहमति के नहीं बोलते। लेकिन तेजस्वी जानते थे कि नीतीश कुमार मानेंगे नहीं और हम विरोध चाहे कर दे, लेकिन नीतीश कुमार कार्यक्रम कराएंगे, और इसीलिए तेजस्वी ने अपना मुंह नहीं खोला, जो चर्चा चल रही है। फिलहाल तेजस्वी यादव की तमाम कोशिशों के बावजूद धीरेन्द्र शास्त्री की हंसी आप देखिए, धीरेन्द्र शास्त्री का पटना में भव्य स्वागत देखिए, और तमाम वहां पर जो सुरक्षा की व्यवस्था है, प्रशासन वहां पर जैसी मुस्तैद है, चुस्ती के साथ वहां पर बागेश्वर महाराज को सुरक्षित सुरक्षा दे रही है। यह सब कुछ बताता है कि तेजस्वी यादव का खेमा विरोध करता रह गया, लेकिन नीतीश कुमार ने अपना पावर दिखाया और उसी के बदौलत आज धीरेन्द्र शास्त्री यहां पर बिहार में कथा कह रहे हैं। आपकी प्रतिक्रिया इन तमाम चीजों पर क्या है, कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। आगे जो भी और तमाम जानकारी, जो भी और नया अपडेट निकल कर आएगा, सब कुछ आप तक पहुंचाएंगे। तमाम खबरों के लिए आप हमारे साथ बने रहिएगा। कैमरे के विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।